Hello and welcome back to Johar IQ. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। एंड आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं आंसर की जो नगर पालिका एग्जाम पेपर 2 इंग्लिश का था। I know बहुत लोग अभी वेट कर रहे होंगे अपना आंसर्स चेक करने के लिए, तो इसीलिए आज आपके लिए ये वीडियो हम जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश किए। सबसे पहली बात, पेपर का क्वालिटी कैसा था? भाई पेपर का quality was quite at a tougher end. हाँ जी, टफ था पेपर। बाकी कोई भी सब्जेक्ट से जैसे मैंने पता कर रखा है तो वो लोग बोले कि इट वाज कंपैरेटिवली ईजी। ठीक है, मुझे भी जहाँ तक लगा, बोला कि नहीं कर सकते थे, लेकिन इंग्लिश का जो थोड़ा था वो थोड़ा सा टफर एंड पे था। ठीक है, कोई बात नहीं, अब जैसा पेपर किया गया। अगर आप इस, अ, पीडीएफ को चाहते हैं आपके पास हो तो आप जाके टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक जो होगा वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, प्लस जो हमने आपको practice set दिया था उसमें से भी कुछ क्वेश्चंस इसमें मैच किए, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चंस आए हैं। ठीक है, तो आप जाके उस practice set को भी जरूर देखना, टेलीग्राम ग्रुप में वो भी अवेलेबल है आपके पास। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। देखिए इसमें मैं बता दूं, एक दो क्वेश्चंस ऐसे थे, ठीक है, जो कि मैंने नहीं पढ़ रखा है, तो उसके लिए मुझे वो पूरी किताब पढ़ना पड़ता, तो एक दो क्वेश्चंस छूटे हुए हैं, हालांकि मैंने बाकी सारे क्वेश्चंस ऐसा कर दिया है। ठीक है, तो अब चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख लो, पहला पैराग्राफ करना था, तो पहला क्वेश्चन है the bald eagle, आप एक बार पढ़ लेना, you will get to know. तो इसका आंसर हो जाएगा डी। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, बहुत आसानी से हो जाता। ठीक है, अब देखो यहाँ पे फिर एक वर्ड का मीनिंग आपसे पूछ लिया गया, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, clearly visible, again straight forward simple question. अब देखो बाला सुब्रमण्यम से क्वेश्चन आ गया, ठीक है, ये हमने ऑलरेडी कर रखा है, क्लोज अप्रॉक्सीमेशन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नंबर 4 देख लो, identify the sentence with the past participle, grammar का क्वेश्चन है, सी ऑप्शन इसका सही है। ठीक है, नंबर 5 देख लो, अंडर जोसेफ विलीज बुक, इसका आंसर हो जाएगा कॉजल डी। ठीक है, जोसेफ विली का जो किताब है ओरिजिन ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, इससे ये क्वेश्चन है, ये देखो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया। फिर देखो नंबर 6 हो जाएगा identify the sentence where infinitive functions, तो इसका आंसर इज बी। ठीक है, who is Gonzalo William Shakespeare, Tempest से क्वेश्चन आया है। मैं यहाँ पे पेन का कलर चेंज कर देता हूँ so that it is easy for you to differentiate, yellow कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखो टेम्पेस्ट से क्वेश्चन आया था, तो टेम्पेस्ट से क्वेश्चन आया था, इसका आंसर डी हो जाएगा, Prospero saviour and minister. 8 number में डाउट था, प्लीज अब इसको थोड़ी देर के लिए स्किप करें, and obviously I will mention it in the comment box अगर हमें आंसर्स मिलता है तो। ठीक है, फॉर श्योर जल्दी मिल जाएगा, जरूर मेंशन करेंगे। अब देखो नंबर 9 का आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नंबर 10 देखो, अ रिवर से क्वेश्चन था बाय ए के रामानुजन। ठीक है, इसका आंसर आप यहाँ पे देख लो ए हो जाएगा। नंबर 11 का देख लो, रीड बिटवीन द लाइंस बहुत फेमस, uh, ये बेसिकली ईडियम है आपका, तो इसका आंसर आप देख लो ए हो जाएगा। और बहुत सिंपल क्वेश्चन था, अगेन एसी बॉक का क्वेश्चन है, वाटर को वॉसर, मैंने अपने बहुत सारे वीडियो में आपको वाटर का एग्जाम्पल तक दे के आपको बताया कि इट्स वॉसर, ठीक है। नाउ सी नंबर 13 देख लो, who is the only character in Walter de la Mare the Traveller poem. भाई सबसे इजी क्वेश्चन अगर कोई होगा तो ऑब्वियसली ये होगा, डी हो जाएगा। नंबर 14 देखो, इसका आंसर ए हो जाएगा। नंबर 15 देखो, in the play doctor Faustus, उससे क्वेश्चन है तो सी हो जाएगा, पोप्स कोर्ट इन रोम, हमने ऑलरेडी किया है। नंबर 16 देख लो, identify the sentence where the gerund functions as the subject in the sentence, answer is C. Number 17 again Joseph Willie, origins of the English language, थोड़ा सा इसको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। नंबर सी, नंबर 18 देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे फ्रैंको कॉर्नर से क्वेश्चन था और इसका आंसर डी हो जाएगा, the entire gamut of emotions that girls undergoes, ठीक है। बिकॉज देखो अगर आप, अगर इसमें खाली ऑप्शंस भी आप देखते हैं ना तो आप आराम से देखो, ए ऑप्शन इनोसेंस तो भाई कूट कूट के भरा था, अगर आप थीम वाले पार्ट जाके वीडियो में देखोगे you will get to know, innocence बहुत कूट कूट के भरा हुआ था, टेम्पटेशन भी था, ठीक है, उसको बहुत कुछ करना था, टेम्पटिंग था उसके लिए, but he was not doing because उसकी मदर जो थी वो बीमार थी, ठीक है, गिल्ट भी था, मम्मी का पूरा दवाई पी जाता, गिल्ट भी रहेगा ना भाई, तो इसीलिए इसका आंसर डी हो जाएगा, बिकॉज जो डी ऑप्शन है ना वो तीनों ऑप्शन को ऐसा कैरी कर रहा है, ठीक है, जितना भी ये simply all of the above है डी ऑप्शन, ठीक है। नाउ सी नंबर 19 देख लीजिए, इसका आंसर स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है, इट्स रशियन। नंबर 20 देखो, ईगर हो जाएगा। नंबर 21 देख लो, रविंद्रनाथ टैगोर कास्ट अवे। देखो भाई ये वाला क्वेश्चन ना like I was not able to answer starting में, बिकॉज मैंने जो पढ़ रखा था ना वो एस ई आर टी, जो केरला बोर्ड का एस ई आर टी है, स्टेट बोर्ड का जो एस ई आर टी आता है, तो मैंने उधर से पढ़ रखा था क्लास 10 के लिए। अब ये लोग क्या करते हैं ना, थोड़ा सा उसको, अ, मॉडल करते हैं अपने हिसाब से कि बच्चे आराम से पढ़ सकें। तो ये वाला जो लाइन था लाइक अ रडरलेस बोट, ठीक है, ये नहीं मेंशन था, तो I was literally pissed off at that time. But क्या हुआ कि मैंने फिर दूसरा ऐसा पब्लिकेशन का पूरा फिर स्टोरी पढ़ा तो उसमें मिला, ठीक है। तो ये नंबर 21 का ये आंसर है। नंबर 22 देख लो, नंबर 22 का हो जाएगा सी ऑप्शन। नंबर 23 देख लो, सिनोनिम डालना था भाई, it's primeval, C option. Number 24 इसका हो जाएगा इंग्लिश हैज़ 4 जेंडर्स, हमने ऑलरेडी किया है। नंबर 25 देख लीजिए, rewrite the sentence in direct speech, ठीक है, तो आंसर इज डी। नंबर 26 का भी डी हो जाएगा, 27 का भी डी हो जाएगा, ये सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, ठीक है। नंबर 28 देखिए, आई थिंक 27, 27 का भी डी ऑप्शन है। नंबर 28 देखिए, Bala Subramaniam, again it is D, very straight forward. I think देखो जो पहला क्लास है ना, उसमें पहला क्लास में बहुत प्यार से, इवन आप किसी और से पढ़ रहे होगे ना, this thing, this D option सबने बताया होगा भाई, ये कोई मिस ही नहीं कर सकता। तो सबसे ईजी क्वेश्चन भी आप कह सकते हो।
नंबर 29 टेम्पेस्ट से अगेन क्वेश्चन आ रहा है आपके पास, ठीक है, ये रहा टेम्पेस्ट। अब देखो इसका आंसर सी हो जाएगा ट्रेंकुलो। उसके बाद नंबर 30 देखो टेलीफोन कन्वर्सेशन, भाई सबसे प्यारा पोएम, हंसी मजाक, मतलब वैसे प्रॉब्लम तो बहुत बड़ा बताता है लेकिन हंसी मजाक भी है, ठीक है। तो पैरोक्साइड हो जाएगा, जिसको वो अपने पाम से ऐसा बताता है, पाम मेरा ऐसा है, ये मेरा पैर ऐसा है, ठीक है, कलर बता रहा था। नंबर 31 का भाई यहाँ पे 20 बी ऑप्शन हो जाएगा। 32 देखो इसका बी ऑप्शन हो जाएगा। 33 देखिए भाई एंटोनिम अगेन फाइंड करना था आपको, इसका आंसर हो जाएगा बॉस बी, ठीक है। नंबर 34 देखिए, 34 का आंसर टी, ये तो I think मेरे लेटेस्ट क्लास में भी मैंने ये बता रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बायलैबियल प्लोजिव के बारे में बताना था, वॉइसलेस बायलैबियल प्लोजिव, ठीक है। तो यहाँ पे स्पाई हो जाएगा। आप ही देखो बायलैबियल प्लोजिव दो ही होते हैं, ठीक है, एक होता है आपका पी और एक होता है आपका बी, ठीक है, पी और बी, ठीक है। ये मतलब बायलैबियल प्लोजिव्स हैं, जिसमें से पी जो है ना वो आपका वॉइसलेस है, और देखो जो एस भी है ना आपका that is also voiceless, ठीक है, वॉइसलेस कॉन्सोनेंट है। तो इसमें आप देखोगे जो पी है वो टोटली वॉइसलेस आएगा, इसलिए स्पाई हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख लो हैट, येस और फिंगर, कहीं पे भी आपको ये क्या बोलते हैं प्लोजिव यूज नहीं किया गया है। तो सिंपल क्वेश्चन है अगेन। Now see number 35 देख लो, नंबर 35 में A option is right, the large scale globalization. इतना इजी क्वेश्चन था ना, आप देखो अगर आपने नहीं पढ़ रखा ये ऐसे कोई दिक्कत नहीं। अब बस यहाँ पे देखो बात क्या चीज़ के ऊपर चल रहा है, ठीक है। The civilization of today that the world now truly stands a chance to become a whole, a single place as opposed to multitude of insular places. अब देखो भाई यहाँ पे साफ साफ आपको सेंटेंस पढ़ के पता चलेगा कि it is talking about globalization, ठीक है। नाउ सी नंबर 36 का आंसर हो जाएगा अगेन 6, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपने एक भी किताब पढ़ रखा है ना फोनेटिक्स के लिए, तो मैं तो आपको यही गाइड करूंगा, एक किताब पढ़ो आपका दोनों काम हो जाएगा, because phonetics remain same across every writers का बुक, कोई भी ले लो, सब में फोनेटिक्स जो है आपका प्रिंसिपल्स है, रूल्स है, सारे तो सेम ही है, इसमें थोड़ा बहुत एडवांसेस होगा हर एक किताब में, लेकिन एक किताब पढ़ो आपका काम हो जाएगा। लेकिन हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज के लिए थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग वाला जो पार्ट है ना, I think few chapters, वो थोड़ा सा करना चाहिए। नंबर 38 का आंसर देखो, it's again B. Number 37 देख लो, it's D, Jallianwala Bagh massacre. Now number 39 का answer again very easy question, Ecuador B हो जाएगा। 40 देख लो, ए हो जाएगा। 41 का बाई हो जाएगा, ठीक है। 42 देख लो, इतना सिंपल ये क्वेश्चन तो मुझे याद है, मैंने खुद ऐसा लिख कर दिया था उस, आ, क्या बोलते हैं जो हमने practice set दिया था, तो इसका तो Philip Lane, very simple question. Number 43 का आंसर देख लो, ए हो जाएगा। 44 विलियम वर्ड्सवर्थ रेनबो का क्वेश्चन है, वेरी सिंपल, सबसे छोटा पोएम, कुछ लाइनों का है, ठीक है। He wants to die, C option is your right answer. Now see number 45 आप देखिएगा तो इसका डी हो जाएगा। नंबर 46 का डी हो जाएगा। Number 47 all of the above options is right. Now see 48 का भी डी होगा, none of the options.
And C forty nine Mahesh Dattani का प्ले का बात हो रहा है, यहाँ पे भी ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। नंबर फिफ्टी देखो, all of the options again. Number fifty one, number fifty one में थोड़ा सा डाउट था, ठीक है, अगर आपको भी पता चल रहा है तो प्लीज़ यू कैन, मतलब आप मेंशन कर दो, मैं आपके कमेंट्स को पिन कर दूंगा, मैंने ये नहीं पढ़ रखा है। नाउ सी नंबर फिफ्टी टू अगर आप देखोगे, आर के नारायण का बात है, पेंटर ऑफ साइंस, तो इसका A option is right. Number fifty three आप देख लो, आप एक बार इसको बना के देखना, जब आप ऐसे कोशिश करोगे ना कि इसको सीक्वेंस में अरेंज करो विदाउट सीइंग द ऑप्शंस, तो इट वाज क्वाइट टफ, ठीक है। तो थोड़ा कुछ खास ऐसा आपको मिल नहीं रहा था, कुछ खास मीनिंग, ठीक है। लेकिन अब जब ऑप्शंस को ऐसा रख के देखोगे ना तो बहुत आसानी से आप इसको बना सकते थे। तो मैं तो यही बोलूँगा, मैं भी यही फॉलो करता हूँ, ऑप्शंस देखता हूँ, तो आप भी ऑप्शंस देख के बनाएं। तो नंबर फिफ्टी फोर देखो, फिफ्टी फोर का आंसर हो जाएगा टू, ठीक है, सेकंड पैराग्राफ में मेंशन था, ठीक है, क्रो स्किन और भी बहुत कुछ मेंशन थे, ठीक है, रैट का स्किन वगैरह वगैरह। नंबर फिफ्टी फाइव का देख लो भाई तो थ्री हो जाएगा। नंबर फिफ्टी सिक्स का देख लो तो B again is the right option. Fifty seven का हो जाएगा ए, ठीक है, रूजवेल्ट। ये देखो ना भाई, अगर आपको थोड़ा सा भी आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ रखा है, अगर नहीं भी पढ़ रखा है चलो कोई बात नहीं, अगर आपको ये सब नाम तो आने ही चाहिए। जॉर्ज वॉशिंगटन, ठीक है, he was the first US president. ऐसे ही आपका जॉन एडम्स सेकंड थे और थॉमस जेफरसन जो थे थर्ड यूएस प्रेसिडेंट थे, ठीक है। आप एक बात बताओ, ट्वेंटी सेंचुरी नाइनटीन ज़ीरो सिक्स की बात यहाँ पे चल रही है, ठीक है, तो यहाँ पे ये लोग जितने थे वो तो एटीन एंड नाइनटीन सेंचुरी के होंगे मोस्ट प्रोबेबली, ट्वेंटी का तो यहाँ पे कोई नहीं होगा ना, तो सीधा आंसर यहाँ पे ए हो जाता फिफ्टी सेवन का, कोई दिक्कत नहीं होती आपको, एलिमिनेट हो जाता आराम से, ठीक है। फिफ्टी एट देखो भाई, rewrite the sentence passive voice लिखना था, आंसर इसका ए हो जाएगा। फिफ्टी नाइन देखो भाई, फिफ्टी नाइन का सी हो जाएगा। सिक्सटी का देखो तो तीन दिन लगे थे जनाब को, ठीक है। अब देखो फिफ्टी सिक्सटी वन का देख लो भाई तो ए हो जाएगा अगेन। सिक्सटी टू का देख लो तो बी हो जाएगा, एल्डर ब्रदर, मैंने बहुत प्यार से बताया था, ठीक है। ये आपको पोएम में तो नहीं मिलेगा but you will get to know जब आप थोड़ा सा राइटर, राइटर के बारे में, मतलब पोएट के बारे में पढ़ोगे तो। नाउ सी नंबर सिक्सटी थ्री, ठीक है, नंबर सिक्सटी थ्री भाई यहाँ पे देखो मुझे इतना पता था कि मानसून के कारण फ्लड आया है, ठीक है, तो मानसून बिकॉज बहुत पहले आ गया, तो सुनामी और अ डैम ब्रीच, ये जो दो ऑप्शन है ये तो आप एलिमिनेट कर दो ऐसे ही। अब बच्चा आपके पास फिफ्टी फिफ्टी, इधर गो फॉर बी और इधर गो फॉर डी, ठीक है। तो आपको क्या लगता है, वैसे जिस बंदे का ये पेपर है वैसे उनको thanks first of all, and इसने किया है अ सीवियर स्टॉर्म, ठीक है, अ क्लाउड बर्स्ट। तो क्लाउड बर्स्ट तो भाई मेरे हिसाब से I will also go with D, ठीक है, तो देख लेना, वैसे इसमें थोड़ा सा डाउट हो सकता है, ऐसे मैं मार्क कर दे रहा हूँ इस येलो से, ठीक है। नाउ सी नंबर सिक्सटी फोर, नंबर सिक्सटी फोर आप देखोगे आर के Narayan snake in the grass, ठीक है, तो ये very very simple question again, C हो जाएगा आंसर। नंबर सिक्सटी फाइव देख लो भाई तो पैरामेडिक हो जाएगा डी ऑप्शन। नंबर सिक्सटी सिक्स देख लो तो बी हो जाएगा, ठीक है। नंबर सिक्सटी सेवन का आंसर अगर आप देखोगे तो इट इज साउथ अमेरिका, ठीक है। अब देखो भाई नंबर सिक्सटी एट, ईदर प्रिंसिपल और द स्टूडेंट्स are right. 68 का बी ऑप्शन है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चाहिए था। नाउ सी 69 का आंसर हो जाएगा, very easy question again, oh hark oh hear, बताना था इसमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच हो रहा था। देखो जो एपोस्ट्रॉफी है ना, हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं एपोस्ट्रॉफी? उस जगह पे यूज़ करते हैं जब कोई भी ऐसा नॉन लिविंग बीइंग हो और उसको हम लोग डायरेक्टली कोई ऑर्डर दे रहे हो, बोल रहे हैं अगर मेरे सामने फ्रिज रखा हुआ है तो हम फ्रिज को बोले फ्रिज तुम अभी छलांग मार के चले जाओ छत पे, तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा भाई। तो ऐसा समझो कुछ ऑर्डर देना हो जाए, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग एपोस्ट्रोफी यूज़ करते हैं। और एपोस्ट्रोफी को अगर कभी भी आपको पकड़ना हो ना नेक्स्ट टाइम से, तो याद रखना कि वो स्टार्ट होता है ना तो थोड़ा सा ऐसा ये ओ करके जो साउंड आता है ना वो हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा चढ़ा के ऐसा दिखाते हैं टाइप से। तो इसका ए ऑप्शन इज राइट, ठीक है। नंबर 70 देखो, ठीक है, तो बी हो जाएगा। नंबर 71 का आंसर यहाँ पे डी है। Number 72 is again D, direct question. और यहाँ नंबर 73 देखो तो अ कोर्स इन फोनेटिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। तो what sound does the notation I and double dot, ठीक है, ये मैंने आपको ऑलरेडी, अगर आपने मेरा पहला क्लास भी देखा है फोनेटिक्स का, यू विल वेरी अच्छे से मैंने वहाँ पे बता रखा है सारे सिम्बल्स का मतलब। ये जो डबल डॉट रहता है ना, पहली बात इसका मतलब होता है एक्सटेंशन, ठीक है। कहीं पे भी आपको ये मिल जाएगा ना, खासकर वॉवल, खासकर क्या ओनली वॉवल्स में ही मिलेगा, तो ये एक्सटेंशन के लिए यूज़ करते हैं। जब भी आपको कोई चीज़ को लंबे टाइम तक एक्सटेंड करना होता है तो उसके लिए यूज़ करते हैं। और मैंने आपको याद भी कराया था कि जो आई है, ठीक है, it stands for E, E sound के लिए होता है, ठीक है। और ये जो बड़ा आई आ जाएगा ना कभी भी, तो ये छोटा ई, यहाँ पे कोई एक्सटेंशन आपको नहीं मिलेगा, ई नॉर्मल होगा। लेकिन जब बड़ा I and double dot extension का डॉट है तो आप समझ जाना कि इट इज़ ई, ठीक है। तो इसका सिंपल सा आंसर है, आपने बाला सुब्रमण्यम भी पढ़ रखा है तो आराम से आप इसका आंसर कर दोगे, तो सी ऑप्शन, ठीक है। नंबर 74 देखो तो डी हो जाएगा। नंबर 75 देखिए, Helen of Troy, again simple question. 76 का आप देखो अगेन, देखो ये है ना भाई अ कोर्स ऑफ फोनेटिक्स से। अब देखो अगर आपने बस बाला सुब्रमण्यम पढ़ रखा है तो आपको भी पता है भाई, जब भी हम लोग यहाँ पे बात करें variants of phonemes, variants of phonemes, ठीक है, उसको एलोफोन्स बोलते हैं भाई। तुम कोई भी किताब पढ़ लो ना उसको एलोफोन्स ही बोलते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे एक किताब पढ़ के कर सकते हो। नंबर 77 का सी हो जाएगा। नंबर 78 देख लो, इसका none of the above option हो जाएगा। वैसे यहाँ पे इस बंदे ने भी कुछ लिखा का देखते हैं क्या, in Graham Greene's the power and the glory novel, ठीक है, why does the clergyman happen to miss the boat, boat क्यों मिस करता है, ऑप्शन दो, चलो इसको एलिमिनेट करते हैं। Because he did not have the exact fare to tend to the boatman, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। वो, वो जो डेंटिस्ट था जनाब से थोड़ी बातचीत होने लगती है, उसके बाद उसके घर चला जाता है। फिर वहाँ पे एक बच्चा आता है, ठीक है, वो बोलता है कि मेरी माँ बीमार है, ठीक है, लास्ट राइट्स के लिए जो वो पढ़ते हैं कुछ प्रेयर, उसके लिए बुलाया गया। And even he was also a kind of doctor, थोड़ा सा अपने साथ मेडिसिन भी रखते थे वो जनाब, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि पहला option is wrong because the boat broke, भाई एकदम सुपरफिशियल ऑप्शन है, इसको तो काटना ही था। To attend to a dying woman following mister Trench request, देखो यहीं पे आ गया ना बात, मिस्टर ट्रेंच ने कोई ऐसा रिक्वेस्ट नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन नहीं होता तो डी ऑप्शन होगा बिकॉज बॉयज रिक्वेस्ट था, तो इसने बंदे ने भी सही कर रखा है। नंबर 79, ठीक है, 79 देखोगे तो अगेन ए ऑप्शन होगा। 80 देखोगे तो again it's A option, and 81 का डी हो जाएगा भाई, obstacle to the progress of something, simple, it's barrier, ठीक है, वेरी सिंपल क्वेश्चन। 82 का देखो अगेन इट इज बी, ठीक है। 83 का डिसअपियर, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा। 84 का again it's furniture, A option. 85 देख लो हिमसेल्फ हो जाएगा, ठीक है, प्रोनाउन डालना था आपको जनाब यहाँ पे। फिर देखिए 86 अगर आप देख लोगे तो ये सी ऑप्शन हो जाएगा। ये अगर आपने अभी बस एक ही पढ़ा, बिकॉज मैंने भी देख रखा है जित-, जितने भी टीचर ने अपलोड किया है अभी तक सबने पहला वाला ही अपलोड किया, ठीक है। तो यहाँ पे जोसेफ विलिस का जो ये किताब है origins of the English language, अगर आपने दूसरा वाला इसी बॉक्स भी पढ़ रखा है तो आप इसको ऐसे ज़्यादा होगा, इट इज़ फिनिश, ठीक है। फिर देख लो भाई अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें 87, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हैट। देखो इस बंदे ने यहाँ पे गलत कर दिया। A text book of English phonetics for Indian students, which of this is an example of glottal sound. हाँ साउंड, साउंड जो आता है that is because of glottal. Glottal क्या है, ग्लॉटिस आपने पढ़ रखा है, ठीक है। ये आपका, ये जो है आपका वोकल फ्लैप्स है, ठीक है। ये जो बीच का जो जगह है ना इसको हम लोग ग्लॉटिस बोलते थे अगर आपको याद होगा तो, ठीक है। तो अब ये ग्लॉटिस वाला जो साउंड है ना वो एच साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो साउंड, हाँ साउंड जो है वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो ये ग्लॉटिस वाला क्वेश्चन था, तो हैट इसका आंसर गलत है, कोई बात नहीं, इसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है तभी। नंबर 88 देखिए, तो again it is princess. Number 89 देख लो भाई, सी हो जाएगा। नंबर 90 का 2 हो जाएगा। 91 का देखोगे तो इट्स बी ऑप्शन। 92 का देखोगे तो again A option is right, P, ठीक है। 93 देख लो एक बार, ठीक है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखो 94 का आंसर है man has become too reliant on them is the right answer 94 का। 95 देख लो भाई, इट इज इटालियन, ठीक है, Italian. Now see number 96 is simplistic phonetics. मैं फोनेटिक्स पर भी इसलिए इतना जोर दे रहा हूँ ना बिकॉज फोनेटिक्स की क्लास अभी चली रही थी, तो वेरी इजी। देखो इसी बॉक्स वाला भी ना, ये इटालियन ऑब्वियसली ये एक एग्जाम्पल है, तो थोड़ा सा टफर एंड पे था, ठीक है, हमने पढ़ रखा है बट टफर एंड पे था। और मुझे तक जहाँ तक याद है कि मैंने डुएट के बारे में तो वो उस एग्जाम्पल को मैंने ऐसा लिया नहीं था अपने पास, लेकिन मेरा पढ़ा हुआ था हालांकि। अब देखो यहाँ पे सिंपलिस्टिक है, बहुत ईजिली आप इसको तोड़ सकते हो, ठीक है। Into S I M is one, P L I S is one syllable and T I C is one syllable, simplistic, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे जो पी है, पी पे प्रेशर नहीं पड़ सकता, दो इट इज अ प्लोजिव, ठीक है, आपको एक बर्स्ट ऑफ साउंड मिलेगा, बट ये वॉइसलेस है, ठीक है। लेकिन जो टी है हमारा, ठीक है, it is a voiced plosive, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर आपको थर्ड सिलेबल डालना था, ठीक है। फोर्थ का तो कोई बात ही नहीं बनता बिकॉज ये सिलेबल टूटेगा नहीं, ठीक है। और फर्स्ट में S, S is again, uh, your वॉइसलेस कॉन्सोनेंट, तो उसमें भी नहीं आना था, ठीक है। तो सी ऑप्शन इज राइट। 97 देख लो, ईदर ट्रिल्स और रोल्ड कॉन्सोनेंट। भाई ये मैंने ना बहुत अच्छे से आपको बता रखा है क्लास में, और मैंने इसको ऐसा मार्क भी करवाया था आई थिंक, ठीक है। तो D option is right, either trills और रोल्ड, ठीक है। ट्रिल और रोल्ड यहाँ पे दो ऑप्शन अगर आपको दिख रहा है, ठीक है, ये दोनों ऑप्शन, ठीक है। तो अगर आप इसको देखोगे तो you will get to know कि नहीं ये दोनों साथ में होंगे, ठीक है। फ्रिकेटिव्स तो कहीं जीवन से नहीं हो सकता था, ठीक है। अब नाउ सी नंबर 98 महेश दत्तानी का फाइनल सॉल्यूशन, तो a partition of India is right, ठीक है। फिर सोनेट 29 से क्वेश्चन था, तो अगेन ये भी क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है, हमारे इसमें। Now see number A is by thinking of his lover, ठीक है, लव के बारे में ऐसा, और नंबर 100 का आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। चलो भाई ये रहा हमारा सॉल्यूशन। देखो अगर हम लोग इस पेपर के बारे में बात करें तो paper was at a tougher end, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट वालों को यहाँ पे थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा, वो लोग का थोड़ा ज़्यादा मार्क्स आ सकता है। हालांकि अब जो सीजीएल देने वाले हैं वो तो इस पेपर को अगर देख रहे होंगे तो फॉर श्योर आप लोग भी देखिए जाके। तो मैं बस इतना कहना चाहूँगा, even though you are getting, अगर आपको बहुत ज़्यादा नंबर आया तो रियली इट इज़ गुड, अगर आपको कम आ रहा है तो अब क्या ही किया जा सकता, अब थोड़ा सा तो सहना पड़ेगा, कोई बात नहीं। हालांकि ठीक है, सीजीएल वाले बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत करें अब, ठीक है, बिकॉज आपने देख लिया जो पेपर का लेवल है वो थोड़ा सा टफर एंड पे है, ठीक है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा रेडी रहिए। नाउ अगेन ये तो हो गया हमारा, एंड आई होप आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड प्लीज़ शेयर कीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे।